दोस्तों तो सीटेट 2023 में जो आपका ncf 2005 है, इससे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहे हैं। आपने प्रीवियस ईयर में अगर देखा है, अगर प्रीवियस ईयर का एग्जाम दिया है तो उसमें आप देख सकते हैं कि ncf से आपके लगभग लगभग 10 से 15 नंबर आपके कंप्लीट हो जा रहे हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा आते हैं, चाहे आपका हिंदी हो, इंग्लिश हो या मैथ हो या फिर आपका सीडीपी हो, सब में ncf से क्वेश्चन कुछ ना कुछ घुमा फिरा के पूछे जरूर जाते हैं। तो चलिए यहाँ पे एक शॉर्ट नोट देख लेते हैं। और ये 2023 के लिए नई सीरीज है, यहाँ पे आपको जीन पियाजे, वाइगोत्सकी और सभी जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बनते हैं वो सभी यहाँ पे कवर कराए जा रहे हैं। इस एग्जाम टाइम पे आपके 10 से 15 मिनट के वीडियो में आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं क्या कुछ है हमारे वीडियो में। अगर दोस्तों पहली बार चैनल पर विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम और इंस्टाग्राम दो, दोनों चैनल की लिंक दी रहेगी, आप वहां से हमसे जुड़ के डायरेक्ट नोट्स प्राप्त कर सकते हैं बहुत ही शॉर्ट में। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहला यहाँ पे बात कर रहे हैं कि आपका जो ncf है ये किसकी अध्यक्षता में बना। तो सबसे पहले जो हम बात, बात करेंगे अध्यक्षता की, तो प्रोफेसर यशपाल जी जो थे उन्होंने इसकी अध्यक्षता की। और ये जो किसके द्वारा तैयार किया गया ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन, तो ये एनसीईआरटी न्यू दिल्ली के द्वारा तैयार किया गया है। ncf 2005 एक क्या है, एक दस्तावेज है, डॉक्यूमेंट है, यानी दस्तावेज है। इसकी जो थीम थी ncf 2005 की जो थीम थी वो है कि लर्निंग विदाउट बर्डन। क्या है, लर्निंग विदाउट बर्डन मीन्स शिक्षा बिना बोझ के, यानी अगर शिक्षा आप दे रहे हैं तो वो बिना बोझ के शिक्षा होनी चाहिए। और ncf का फुल फॉर्म जो होता है हिंदी में इसको बोलते हैं राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा, और इसको इंग्लिश में बोलते हैं national caricullam framework. क्या बोलते हैं, national caricullam framework. कभी-कभी पूछ लिया जाता है ncf में आपका एन से क्या अर्थ है, सी से क्या अर्थ है, एफ से क्या अर्थ है, तो वो आप इंग्लिश में यहाँ पे दिया है, देख सकते हैं। एन का मतलब नेशनल, सी का मतलब करिकुलम और एफ का मतलब फ्रेम होता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों। थीम इसकी ज़रूर याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है। और इसका मेन उद्देश्य क्या है कि बच्चों को विद्यालय, यानी बच्चों को क्या करना है, विद्यालय जो जीवन है उसको बाहरी ज्ञान से जोड़ना है, यानी बच्चों को बाहरी ज्ञान से जोड़ेंगे तभी आप उनको अच्छे से सिखाएंगे। यहाँ पे और देखेंगे लर्निंग यानी सीखना जो है, अधिगम जो है वो कैसे क्या होता है। तो सबसे पहला जो मेन फर्स्ट पॉइंट है वो ज्ञात से अज्ञात की, यानी अगर बच्चे को जो ज्ञात है उससे ज्ञात से अज्ञात की ओर ले जाना है। और दूसरा अधिगम का जो सिद्धांत है वो मूर्त से अमूर्त, यानी पहले उसको मूर्त दिखाना फिर उसको अमूर्त की तरफ ले जाना। तो ये तो हो गए कुछ पॉइंट। और फिर देख लेते हैं सिद्धांत के बारे में समझ लेते हैं जो ncf के कुछ सिद्धांत हैं, या उससे पहले और जान लेते हैं कि ये लागू कब हुआ। तो ncf 2005 जो है 14 और 15 जुलाई 2004 की बैठक का एक परिणाम है। दोस्तों मैं ज़्यादा तेज़ इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको कम से कम समय में अच्छा सा रिवीजन करा पाऊँ। सिद्धांत क्या है कि बाहरी जीवन से जोड़ना है, बच्चों को रट के नहीं सिखाना, यानी बाहरी जीवन से उनको इसके ज्ञान को जोड़ना और रट के नहीं सिखाना है, बच्चे की बच्चे को हमेशा करके सिखाना है, नई सोच उसमें विकसित करना, पाठचर्या और पास पाठ्य पुस्तक केंद्रित नहीं होना चाहिए, यानी कि जो उनका करिकुलम है वो पाठ्य पुस्तक केंद्रित नहीं होना चाहिए, वो बच्चों को ध्यान में रखकर बनाना चाहिए। और जो शिक्षा दो ncf 2005 के अनुसार जो शिक्षा दी जाती है वो मातृभाषा में दी जानी चाहिए। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या जो है वो कब कब बनी, कब कब लागू हुई, तो उनकी बात करेंगे तो सबसे पहली जो पाठ्यचर्या बनी 1975 में बनी, फिर 1988 में बनी, फिर 2000 में बनी, और जो ncf 2005 पढ़ने 2005 का है, और 2020 की जो है वो पेंडिंग है, यानी न्यू एजुकेशन न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आई है उसकी जो पाठ्यचर्या है वो पेंडिंग है अभी। अब बात करेंगे ncf 2005 में सदस्य कितने थे, तो ncf 2005 की जो समिति के सदस्य थी उसमें जो समिति थी उसमें 23 सदस्य थे, और ये लागू किसके द्वारा किया गया था, तो मानव विकास संसाधन के द्वारा ये लागू किया गया है। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। फिर यहाँ पे कुछ और पॉइंट बता देते हैं कि ncf से रिलेटेड, जो कि ncf 2005 में शिक्षक के प्रति जो दृष्टिकोण है वो क्या होना चाहिए। तो जो ncf 2005 कहता है कि शिक्षक ज्ञान का स्रोत नहीं है, केवल सुगम करता है, यानी कि शिक्षक केवल मार्गदर्शक की भूमिका निभाएगा, वो कोई ज्ञान का स्रोत नहीं है। ncf में बालक के प्रति दृष्टिकोण क्या दिखाया गया, तो प्रत्येक बच्चे में सीखने की गति अलग होती है, हर एक बच्चे में करिकुलम अलग होना चाहिए। शिक्षक को चाहिए कि बच्चे के हिसाब से उसको सिखाए, यानी कि बच्चे को देखकर सिखाना चाहिए कि बच्चा धीम है, तेज है, क्या है, उसी हिसाब से उसको सिखाना चाहिए। फिर यहाँ बात करेंगे ncf का गणित के प्रति दृष्टिकोण क्या, तो बच्चे को जो गणित की मूल संरचना संरचना को समझने के लिए बीज गणित, अंक गणित, रेखा गणित आदि के लिए अनेक युक्तियाँ, परिणाम और पद्धति मुहैया कराए जाने की उनको अलग-अलग विधि से सिखाना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है हमें कमेंट करके बताइए। थोड़ा सा मैं फास्ट बोल रहा हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, आपको कम समय में अच्छी जानकारी प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ।